तो दोस्तों, चाइना के तरफ़ से कई सारे बड़े बड़े हथियारों का निर्माण किया जा रहा है। इवन फ़िलहाल अगर देखा जाए तो Aircraft कैरियरों के फ़ील्ड में भी चाइना तेज रफ्तार से एक के बाद एक Aircraft कैरियरों को तैयार कर रहा है। दावा ये भी है कि चाइना के तरफ़ से अपना पहला इंडिजीनियस Aircraft carrier Shandong को साल 2019 में कमीशन करने के बाद दूसरा इंडिजीनियस carrier type 003 को भी तैयार किया जा रहा है और रिपोर्ट ये भी बता रहा है कि चाइना इस Aircraft Carrier को साल 2022 में लॉन्च और साल 2024 में कमीशन करना चाहता है। ऐसे में दोस्तों, चाइना के ये type 003 aircraft carrier को लेके भी कई तरीके की खबर आ रहा है और बताया जा रहा है कि चाइना के इस Aircraft Carrier में बड़े खामियाँ हैं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को चाइना के द्वारा बनाए जाने वाले type 003 aircraft carrier के इन खामियों के बारे में ही बताऊँगा। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। दोस्तों, आप सबको पता ही होगा कि पूरा दुनिया में महामारी को फैलाने वाला देश मतलब चाइना फिर से एक बार महामारी का शिकार बना है, जिस कारण चाइना के बड़े बड़े शहर जहाँ पे बंद पड़ा हुआ है तो वहीं पे चाइना के Shanghai शहर में भी लॉकडाउन लगा हुआ है। रिपोर्ट के मुताबिक इस लॉकडाउन के कारण चाइना के Shanghai शहर के लोगों को तो मुश्किलों का सामना करना ही पड़ रहा है। साथ ही साथ चाइना के जो Aircraft Carrier के कंस्ट्रक्शन का काम है, वो भी अब इस कारण डिले हो गया। और दोस्तों, Chinese news media South China Morning Post की तरफ़ से हाल ही में जानकारी दिया गया है कि जहाज़ के महत्वपूर्ण इक्विपमेंट अब तक shipyard नहीं पहुँचा और जहाज़ के जो वर्कर्स है मतलब जिनके द्वारा जहाज़ के निर्माण का काम किया जा रहा है, उन्हें घर में ही सीमित करके रख दिया गया है। मतलब एक तरीके का होम क्वारंटाइन। और इससे चाइना का जो प्लान था कि इस जहाज़ को April महीने तक लॉन्च किया जाए, उस प्लान को भी रद्द कर दिया गया। साउथ चाइना Morning Post के रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि The People's Liberation Army Navy मतलब चाइनीज़ नेवी के तरफ़ से ये एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि इस जहाज़ को तिहत्तरवा नेवी के anniversary के दिन मतलब April 23 के दिन लॉन्च किया जाए। पर दोस्तों, चाइनीज़ नेवी का ये सपना फ़िलहाल साकार नहीं हो सका, क्योंकि 23 April गुजर चुका और 23 April के दिन ये जहाज़ लॉन्च भी नहीं हुआ। रिपोर्ट के मुताबिक Shanghai शहर में स्थित Jiangnan Shipyard में type 003 aircraft carrier का कंस्ट्रक्शन साल 2017 से चल रहा है, जो कि चाइना का तीसरा Aircraft Carrier और सबसे एडवांस Aircraft Carrier होने जा रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक इसका वज़न एक लाख टन के आसपास होगा और ये पहले के दोनों Aircraft कैरियरों के मुकाबले में अधिक भारी और अधिक आकार में बड़ा भी होगा। दोस्तों, चाइना का जो पहला Aircraft Carrier है उसे Liaoning कहा जाता है, जो कि सोवियत जमाने का डिज़ाइन और सोवियत यूनियन के द्वारा निर्माण किया गया Aircraft Carrier है, जबकि दूसरा Aircraft Carrier Shandong असल में उसी Aircraft Carrier का एक चाइनीज़ कॉपी है और इन दोनों Aircraft कैरियरों के वज़न साठ हज़ार से सत्तर हज़ार टन के दरमियान है। पर इससे भी खास बात Type 003 में यह है कि पहले के दोनों Aircraft Carrier में जहाँ पे ski-jump रैंप का इस्तेमाल किया गया है तो वहीं पे Type 003 में चाइना की तरफ़ से अमेरिकी स्टाइल कैटपुल लॉन्चिंग सिस्टमों को इस्तेमाल करने का इरादा रखा गया है।
इवन दोस्तों रिसेंट कुछ सैटेलाइट इमेजों में Aircraft कैरियरों के कंस्ट्रक्शन के बारे में भी कई सारे बातों का खुलासा किया गया, जहां पे बताया गया कि ये जो Aircraft carrier ये लगभग 320 मीटर के आसपास लंबा होगा और लगभग कंप्लीट होने के अंत में है। जबकि ये भी बताया जा रहा है कि Aircraft carrier के ऊपर तीन हिस्सों को ढक के रखा गया है, जो कि कैटपुल सिस्टम हो सकता है जिससे एयरक्राफ्टों को लॉन्च किया जाएगा। जबकि ये भी खुलासा हुआ कि इस Aircraft carrier के जो एलिवेटर लिफ्ट है, मतलब जिसके सहारे अंडर डेक से एयरक्राफ्टों को हैंगर तक लाया जाएगा, उसे अब तक फिट नहीं किया गया। दोस्तों चाइना के अंदर जीरो कोविड टॉलरेंस पॉलिसी को अपनाया गया है, जिसके अंतर्गत इतने अधिक वैक्सीनेशन करने के दावे के बावजूद चाइना के द्वारा स्ट्रिक्ट लॉकडाउन को अपनाया जा रहा है। जबकि दुनिया के दूसरे देश जहां पे मास वैक्सीनेशन हुआ है, वहां पे लॉकडाउन हटाया गया और एक तरीके से पब्लिक को पुराने लाइफ जीने का मौका दिया जा रहा है। पर दोस्तों चाइना के अंदर हुए इस घटनाओं के कारण चाइना के कई सारे शहरों में फिलहाल प्रदर्शन भी चल रहा है, जिनमें Shanghai एक ऐसा शहर है जहां पर प्रदर्शन का खबर सबसे अधिक है। रिपोर्ट के मुताबिक चाइनीज अधिकारियों की तरफ से जिस तरीके से लॉकडाउन और रेस्ट्रिक्शन लगाया गया है, उसमें चाइना के ऐसे बड़े बड़े शहरों में खाद्य वस्तु का अभाव दिखाई दे रहा है और साथ ही साथ जिस तरीके के मैंडेटरी चीजों को लागू किया गया है, खास करके ट्रीटमेंट, उनमें बच्चों को पेरेंट्स से अलग किया जा रहा है, जिससे चाइना के लोग काफी अधिक नाखुश है। और चाइना के अंदर जिस तरीके के लॉकडाउन और रेस्ट्रिक्शन को लगाया गया है, इससे सारा दुनिया में सप्लाई चेन के ऊपर असर तो साल 2020 से ही पड़ना शुरू हो गया था, पर साल 2022 आते आते सारा दुनिया अपने ऑल्टरनेटिव सप्लाई चेन को बना चुका है। लेकिन चाइना के अंदर इस तरीके के रेस्ट्रिक्शन अब चाइना के अंदर के ही कंस्ट्रक्शन और डेवलपमेंट के काम को रोक दिया है और खास करके शिपयार्ड और मिलिट्री के साथ साथ सिविल वेसल के निर्माण और मरम्मत के काम को भी एक तरीके से ठप करके रख दिया है। जबकि कुछ अनकंफर्म सोर्सेज की तरफ से यह भी बताया जा रहा है कि चाइनीज अधिकारी इस तरीके के सेरेमनी को इसलिए आयोजित करने में हिचकिचा रहे क्योंकि इससे अधिक लोगों का भीड़ होगा, जो कि ऐसे महामारी को और फैला सकता है। दोस्तों इसके साथ साथ सवाल अब ये भी उठ रहा है कि चाइना के द्वारा जो दुनिया में सबसे अधिक वैक्सीनेशन का दावा किया जा रहा था और दुनिया के सबसे बेहतरीन वैक्सीन निर्माण करने का दावा किया गया था, क्या वो दावा असल में फेक था और एक तरीके का प्रोपेगेंडा था? दोस्तों इन बातों को अलग रखते हैं, चलिए अब जानते हैं Aircraft carrier के कुछ अन्य विषयों के बारे में। दोस्तों type 003 aircraft carrier के कंस्ट्रक्शन डिले होने के कारण या फिर कहे तो लॉन्च के डिले होने के कारण चाइनीज नेवी के अन्य जहाजों के कंस्ट्रक्शन भी अब डिले हो रहा है। बताया जा रहा है कि दो अन्य जहाजों को इसी ड्राई डॉक में निर्माण किया जाना है, जहां पे ये Aircraft carrier फिलहाल है और इसे जब तक लॉन्च नहीं किया जाता है तब तक ये ड्राई डॉक खाली भी नहीं होगा और तब तक इन दोनों जहाजों के काम को शुरू करना भी संभव नहीं होगा। दोस्तों चाइना Aircraft कैरियरों का कंस्ट्रक्शन करके अमेरिका के बराबरी करने का तैयारी कर रहा है, जो फिलहाल Aircraft कैरियरों के मामले में दुनिया में सबसे आगे है और रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका के पास 11 nuclear power super aircraft carrier है। वहीं पे चाइना अमेरिका के इन Aircraft कैरियरों से भयभीत भी है और चाइना को यह आशंका है कि अगर चाइना के द्वारा कोई बड़ा एक्शन ताइवान के खिलाफ लिया जाता है तो अमेरिका के इन्हीं Aircraft carrier चाइना के नेवी के तबाही का कारण बन सकता है। फिलहाल अमेरिका को काउंटर करने के लिए रिपोर्ट के मुताबिक चाइना के द्वारा एक साथ चार Aircraft carrier को निर्माण किया जा रहा है, जिनमें संभावित चौथा aircraft carrier nuclear powered aircraft carrier हो। दोस्तों Type 003 को चाइना के फ़र्स्ट मॉडर्न Aircraft Carrier के रूप में देखा जा रहा है और इस प्रोजेक्ट को अतीत में फ़र्स्ट आइलैंड चेन के नज़दीक डिप्लॉय करने का बात कहा गया था, जो कि ताइवान के काफ़ी नज़दीक होगा। दोस्तों, चाइना इस Aircraft Carrier को साल 2025 तक ऑपरेशनल करना चाहता है और तब तक इस Aircraft Carrier के लिए carrier wing, electronic warfare system, modern catapult system जैसे इक्विपमेंट होना आवश्यक है। पर अगर प्रेजेंट टेक्नोलॉजी लैब को देखा जाए तो चाइना अमेरिका से इन टेक्नोलॉजी में काफ़ी पीछे है और कई एक्सपर्टों का कहना है कि इतना जल्दी चाइना इन टेक्नोलॉजी को डेवलप नहीं कर सकता और अगर डेवलप करता भी है तो ये अमेरिका का बराबरी का नहीं होगा। फ़िलहाल दोस्तों, दुनिया में दो ही देश है जिनके पास न्यूक्लियर पावर Aircraft Carrier और कैटापुल्ट लॉन्चरों से लैस Aircraft Carrier है और इसमें अमेरिका के बाद दूसरा नाम आता है फ्रांस का। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि चाइना भी इस तरीके के कैटापुल्ट लॉन्चिंग सिस्टमों को अपने Aircraft कैरियरों में लगाने का दावा तो करता है, लेकिन ये कितना कारगर होगा ये Aircraft Carrier के ऑपरेशनल होने के बाद ही पता चलेगा। वहीं पे अगर देखा जाए तो अब तक चाइना की तरफ़ से मिलिट्री टेक्नोलॉजी में कई तरीके के इक्विपमेंटों के डेवलपमेंट का दावा और इक्विपमेंटों के डेवलपमेंट का बात तो कहा गया है, लेकिन हकीकत में जब यह इक्विपमेंट तैयार होता है तब पूरा दुनिया को पता चलता है कि कैसे दोयम दर्जे के इक्विपमेंट है और कैसे कॉपी करके चाइना के द्वारा एक घटिया प्रोडक्ट का निर्माण किया गया है। एग्ज़ाम्पल के रूप में विंग लॉन्ग टू ड्रोन या फिर पाकिस्तानी जंग फाइटरों को ही देख ले। बाकी रहा Aircraft कैरियरों के अन्य अति आवश्यक इक्विपमेंट जैसे कि इसके नेविगेशन, इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर और सेंसर्स इक्विपमेंट, तो चाइना अब तक बड़े जहाजों के ऐसे इक्विपमेंटों का निर्माण तो कर चुका है, लेकिन Aircraft Carrier में ये कितना कारगर होगा और किस तरीके से एयरक्राफ्टों को होल्ड कर सकेगा, ये भी एक सवाल बना हुआ है। दोस्तों, चाइना के पास जो दो Aircraft Carrier है, फ़िलहाल दोनों ही short take off and arrested landing इक्विपमेंटों से लैस है, जिसमें Aircraft कैरियरों के सामने के हिस्से में ski-jump होता है, जो Aircraft कैरियरों को टेक ऑफ़ करने में मदद तो करता है, लेकिन वज़न में काफ़ी अधिक लिमिटेड है। और अगर चाइना के पहला carrier based fighter aircraft J fifteen को देखा जाए तो ये वज़न में भारी और काफ़ी बड़े आकार के होने के कारण ऐसे सिस्टम से ऑपरेट होने में काफ़ी मुश्किल भी आता है। दोस्तों, यहाँ पे आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि चाइना के द्वारा अभी तक एक proper carrier borne multi role fighter एयरक्राफ्टों का भी डेवलपमेंट किया नहीं जा सका है और इस दरमियान चाइना बड़े Aircraft कैरियरों के फ्लीट का सपना देख रहा है। देखना अब ये है पूरा दुनिया को जहाँ पे महामारी में धकेलने के बाद अब आखिरकार चाइना का ही सांप चाइना को डस रहा है, वैसे में कब तक चाइना अपने आप को सुरक्षित रख सकता है और कब तक इस Aircraft Carrier के काम को आगे बढ़ा सकता है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।